पॉलिटिकल किस्से आज बात भारती जनता पार्टी के एक ऐसे नेता की जो कभी नकसली था जी आपने सही सुना एक ऐसे नेता की बात जो पावर लिस्ट में नरेंदर मोदी से दो पायदान उपर था एक नेता जो नरेंदर मोदी से भारती जनता पार्टी से नाराज हुआ और तमाम जिंदगी जिन लोगों को कोस्ता रहा उन्हीं के पाले में चला गया फिर एक रोज वापस कमल दल में आ गया ये संजय पासवान की कहानी है जो कभी बिहार की भाजपा में उसका सबसे बड़ा दलिच चहरा हुआ करते थे और जिन्हें नए सिरे से राजनीतिक जीवनदान दिया जा रहा है ताकि वो भारती जन्ता पार्टी की भविश्य की रणनीति में काम आ सकें ये संजय पासवान की कहानी है जो कभी अब इधा में लीजिएगा इस शब्द को इस बात को अंगारों पर चले है ये संजय पासवान की कहानी है जो गले में साप लटका कर सड़क पर मार्च करते एक नवंबर 1999 ये तारीक आखों में भर लीजिए एक गलत कदम एक गलत फैसला किस तरह तकदीर बदल देता है इसकी मिसाल देने और समझने के लिए बहुत मुफी तारीक है इस तारीक को इंडिया टोड़े मैगजीन का एक इशू छपा था मैगजीन के अंदर एक रिपोर् पर थे चंद्रबाबू नाइडू सबसे नीचे कि सस्पेंस थोड़ी देर के लिए कायम रखते हैं थोड़ा सा लिस्ट में उपर चलते हैं पंद्रवे नमबर पर एक नेता था फोटो थी उसकी जिसमें वो बिस्तर पर बैठे एक बच्चे के साथ शतरंज खेल रहा है श इनी बार सांसर बने शक्स को शतरंज खेलना पसंद है इनकी आगे की चालें इन्हें बिहार की राजनीती की अगली पांत में खड़ा करेंगी बिहार जहां जात की राजनीती पहले कभी इतनी एहम नहीं रही इस तरह से उनका परिचे खतम होता है मैगजीन में इस लिस्ट के सत्रवें और आखरी नाम भी इन ही की पार्टी के एक नेता जी के नाम थे उनका नाम था 19 साल बाद उस लिस्ट का रिवीजन करते हैं फिर सस्पेंस खत्म करेंगे ये 2018 है लिस्ट को बने 19 साल बीच चुके है 18 बोलने वाला था सत्रवा आदमी जो उस लिस्ट म आखरी नाम था आज देश का सबसे मजबूत सबसे ताकतवर नेता है उसका नाम है नरेंद्र दामुदर दास मोदी और वो पंद्रमा आदमी वो अब जाकर बिहार का विधान परिशद का विधायक चुना गया है सदस्य चुना गया है 19 साल पहले सांसत था 16 साल पहले शतरंज का एक प्यादा गलत चल जाए तो वजीर मर जाता है राजनी थी भी ऐसी ही चीज़ है एक गलत दाओ एक गलत टाइमिंग और आदमी पीछे छूट जाता है हमारी इस खबर के किरदार के साथ शायद ऐसा ही हुआ क्या हुआ ये आगे बताएंगे तीन नाम तीन वोट बैंक उनकी ये कहानी है नाम संजेपासवान बिहार में बीजेपी के शायद सबसे बड़े दलित नेता बिहार में विधान परिशत की 11 सीटों के लिए चुनाओ था बीजेपी ने इसके लिए अपने तीन उमीदवार मैदान में उतारे सुशील, मोदी, दूसरे स्वास्त मंतरी मंगल पांडे और तीसरे संजेपासवान, तीन उमीदवार, तीन कास्ट ग्रूप, तीन वोट बैंक, तीनों ने विरोध चुन लिये गए संजेपासवान की राजनीत के लिहाज से ये बड़ा धूप छाओ वाला मामला था खुद दलित नेता हैं लेकिन ये कहने में हिचक नहीं रखते संजे की पार्टी चलाना दलितों के वश की बात नहीं, विरोध होने पर पार्टी के खिलाफ भी बोल जाते हैं, दूसरी पार्टी की राजनीत के जो ट्रेडमार्क प्रतीक हैं उन्हें अपना बना लेते हैं जब संजे पासवान भारती जनता अंशूचित जाती मोर्चा यानि कि ऐसी मोर्चा इसके राष्ट्री अध्यक्ष थे तो छे अशोक रोड वाले भारती जनता पार्टी के दफ्तर में उनका जो कमरा था उसमें उनकी कुर्सी के पीछे बाबा साहब भीमराव मेटकर से ल ऑखरशाष बनाया था फिर राजीव ने नेता बनाया संजे पासवान सब को अपना बताते हैं और सबको अपना बताने वाले इस नेटा का सफर बेहत दिल्चस्प है क्योंकि वह अपने पन से नहीं पराएपन के बाव से शुरू होता है और नकसली आंदोलन के शुरू हो कभी ये गाँ होता था मोहला बन गया है ये मोहला संजे पासवान का स्थाई पता है यही पर दो मई 1962 को वो पैदा हुए थे महवी राम और कृष्णा देवी की ग्रस्ती में बाबाब ने तै कि आप बच्चों को खूब पढ़ाएंगे बाबा साहब भी यही कहा करते थे और आप सब को भी यही करना चाहिए बच्चे पढ़ने निकले खूब पढ़े उस जमाने में लहेरियस राय के अंदर बहुत कम ही इतने पढ़े लिखे दलित परिवार रहे होंगे अब पढ़ाई लिखाई के बाद उनका चात्र राजनीति का दौर शुरू होता है और अब ह देखा था कि कैसे लालू प्रिसाद याद आओ या सुशील मोदी जैसे छात्र नेता नेता बन गए कॉलेजों के जवान जहां लड़के तब पढ़ते कमते राजनीती जादा करते थे सौ मैसे नब्बे तो सिर पर दुनिया बदलने का भूत लादे चलते थे चलना विचे यह उमर ऐसी है बंगाल का परोसी था बिहार नकसल आंदोलन खूब बड़ा था आपको हजार चौरासी की मायाद है गोविन नहलानी की फिल्म या फिर सुधीर मिश्रा की हजारों ख्वाइश है ऐसी और इससे पहले कि आप मुझे कहें कि सिर्फ गोविन नहलानी की फिल् उनका मन लगा वामपंथ से हिंसक वामपंथ नकसली एक्स्ट्रीम लेफ्ट हातियार उठाने से ही क्रांती आएगी वो सारे डायलोग जो लिखे आते तरह दिवार पर पावर ग्रोस फॉम दे बैरल ऑफ गन और सबको लगता था कि क्रांती आके रहेगी वही वाला दौर तब उन्हें लगता था कि सर्भारा बुर्जुआ ये सब खुब किया उन्होंने इस तरीके के बुर्जुआ प्लोरतेरियत चात राजनी का एक बेसिक फंडा होता है कि जवानी में जिदर निकल लिए बस फिर उधर के ही होके रहे आते हैं जातर मामलों में आप देकिना अकिल बारती विद्याती परशद या एनस्युआ के नेताबाद में बीजेपी या कॉंग्रिस में अपना करियर बनाते हैं लेकिन संजे पासवान तो नक्सली राजनीती में चले गए थे बाद में उनका किरदार बदला हीर घाट से निकले तो सीधे बीर घाटा लगे एक अब्बे का वक्त राम जन्मुमी अंदोलन अपने पीक पर था एक लहर सी थी इसी लहर में संजे पासवान भी इदर आ गए भारती मजदूर संग यानि की बीमेस आरसेस का ये लेबर यूनियाने से यू समझ लीजे शमिक संग ठन इसी से संजे पासवान जुड़ गए ब आरसेस में आ गए ब्यमेस संजे पासवान का लॉंच पैट साबित हुआ यहां से चले तो 1994 में उन्होंने बीजे पी जॉइन कर लिए तब बीजे पी को लग रहा था कि अगर लालू के रत को को रोग सकता है तो वह भारती जन्ता पार्टी है मैं जान गुच के रत का जिक लालू प्रसाद यादव की दबंग गई को हाला कि लॉंग रन में लालू को ही इसका फाइदा मिला था क्योंकि उनके पास वो मशीन दी थी जो कई फेजिस में बटे बिधान सभाचुनाओं में अपने आप को एक विक्टिम की तरह पेश कर सके वो बार बार कहते थे यह पखलवा गया है इसको लाएंगे और भैस की तरह यहां पर लोड देंगे पूरा चुनाओ शैसन बनाम लालू यादव हो गया था अब आते हैं अपने इस कथा के नायक के पास वो क्या कर रहा था वो दर्भंगा के पास समस्ति पुर्जिला है वहां की वारिस नगर सीट स यहां कहा था छुनाओ लड रहा था चुनाओ लड़ा हारा उब चुनाओ वह उसमें भी खड़ा हुआ दोबार रहा इस 70 पहले लालू के साथ आकर फिर लालू से अलग जाकर संजे पासवान की कहानी में भी लालू आते हैं दो अलग-अलग शेट्स के साथ आते हैं पहली मरतबा जब संजे पासवान लालू को भरी महफिल में रुस्वा कर देते हैं पार्टी ने उनको दो मौके दिये थे चुनावी वो दोनों में हार गए इसके बावजूद संजे पासवान का संगठन में लगातार कर बढ़ रहा था उनने बिहार में पार्टी का महासचिव बनाये गया कहते हैं जो उस वक्त के राजनीती के जानकार है कि संगठन बनाने में संजे पासवान का सधा हुआ हाथ था मैं भी मोदी का फिर से जिक्र करने का मन कर रहा है मोदी भी इस दोरान केंद्री इस तरपर संठन का काम देखकर अपना कद बढ़ा कर रहे थे क्योंकि केशु भाई पटेल और वागिला के जगडे में उनको दिल्ली शंट कर दिया गया था उनमें भी संजेपासवान जैसा ही उनर था या उनसे जादा हुनर था ये कहने में कोई उरेज होना नहीं चाहिए अब आपको एक घटना बताते हैं जिसका जिक्र किया रुसवाई का जिक्र किया साल 1996 डलितों के एक सभा चल रही थी सभा में लालू प्रसाद यादाव भी पहुँच गए सभा के बीच में संजेपासवान उठे और उन्होंने देट तला तर लालू प्रसाद यादाव से सवाल पूछने शुरू कर दिये लालू को लग रहा था कि मैं अपने दम पर 1995 का चुनाओ जीत कर आया हूँ नब्बे मैं तो मुझे जनता दल के और नेताओं से मुख्यमंत्री के पत के लिए मुकाबला करना पड़ा था पर अब मैं निर्विवाद लोकतांत्रिक राजा हूँ जनता दल का कम से कम बिहार में और दलितों और पिछ्णों का भी मस्या हूँ ऐसे मैं कोई दलितों की सभा में यूं कैसे मुझे रुस्वा कर सकता है संजे पासवान के सवालों का लालू के पास जवाब नहीं था भरी सभा में वो सन हो गए और संजे पासवान वो लालू की ही अदा में लगातार लालू यादाओं की खिली उला रहे थे चढ़ा रहे थे जैसे लालू औरों को पस्त करते थे वो खुद पस्त हो गए और ला उनका act एक दूसरा सुरूप भी है संजेप आसवान का जब आप उनके इलाखे की लोग से बात करें तो सुनाई देता है रहे महराज बहुत है intellectual आदमी है उतो दरबंगा कि किसी भी आदमी से पूछे ये dialogue जरूर आएगा intellectual आदमी है intellectual side उनकी राजनीत के साथ साथ चल रहा था एक तरफ नेतागीरी दूसरी तरफ पटना यूनिवस्टी में उनकी नौक रही जी लेवर एंट सोशल वेलफेर डिपार्टमेंट में मास्टर थे रीडर थे और दोनों चीज़ें उनकी बहुत अच्छे से चल रही थी 1985 में उनकी शादी हुई थी कितना सिक्षा के पति जोर है कि पत्नी को भी शादी के बाद बारवी की पढ़ाई करवाई ग्रेजुएशन करवाया एमे करवाया प्यश्डी करवाई खुद यूनिवर्स्टी में पढ़ाते हैं और उनकी पत्नी केंद्री विद्याले में टीचर हैं थी सॉरी टीचर थी और बाद में आगे चलकर मगद यूनिवर्स्टी में वह भी प्रोफेसर हो गई हुमारे यहां बैस से बहुत सारी इस अंदर में भी तेरा मन्हुस है लेकिन संजे पास्वान की कहानी में ऐसा नहीं है यह उस दौर की बात है जब केंद्र में रहले रेस चल रही थी फटा फट चुनाओ हो रहे थे कभी डेट साल की सरकार कभी एक साल भी सरकार और यह यह लग रहा थे कि देश में चुना गिनने के बाद 1999 का लोगसभा चुनाओ तेरवी लोगसभा का चुनाओ और तेरवी लोगसभा के चुनाओ में क्या नतीज़ रहा अटल वहरी वाचपेई की सरकार बनी जो पूरे 5 साल चली रही और संजय पासवान के लिए भी यह साल लखी रहा यह चुनाओ लखी रहा वह बिहार की नवादा सीट से पहली बाद लोगसभा का चुनाओ लड़े और जीत गए सांसत बन गए संजय पासवान फिर कैबनेट में भी पहुंचे उनके साथ सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा था पार्टी ने पहले उनको राश्ट्री महासचे बनाया फिर सब्सक्रदेश का प्रभारी बना दिया और 2002 में मतलब चुनाओ से अगले चुनाओ से दो बरस पहले संजय पासवान को केंद्री कैबनेट में जगे मिली उन्हें सूचना ट्वाग की और संचार का राज्यमंत्री बनाया गया इसके लावा उन्हें मोडली मनोहर जोशी का सब्सक्राइब ही जूनियर मिनिस्टर बनाया गया मुडली मनोहर जोशी तब मानव संसाधन विकास मंत्री थे हैं चार दी मिनिस्टर कूब उनकी नौजग होती थी जोशी साहब के साथ लोग कहते थे एक तरफ दलत नेता है और एक तरफ एक ब्राम मने और एक साप की कहा सब्सक्राइब होती है लोग कहते हैं यह उसका जिने हुए यह जो गेहुए ने उसको ब्रामन मानते हैं अदर एकदम ज्यान पर न बन जाए तब तक ऐसी होती है मानता है मुझे खुश्वन सिंग की कहानी मारक विश्णू भी यार्ण आ रही है आपको यह किस्ता सुनात सब्सक्राइब कि गले में डाले नाचते दिखें हैं संजय पासवान इतना ही नंगी नंगे पाउं वह आग पर भी चले जो अंगारे थे जो शो लेते उस पर चले और उनके दोस्तों का मजमा लगा हुआ था आग पर चलने के बाद उन्होंने अपना तलवा दिखाया बो पाचीन संस्कृत है उसका हिस्सा है एक किस्म की विद्या है इसको बढ़ावा दिया जाना चाहिए वह अलगी दौर था विश्विद्यालियों में जो तिशी पढ़ाया जा रहा था करीबन एक्यावन ओजा उन्यों को उन्होंने बुलाया फिर इनाम इक्राम भी दिया औ और इसमें सब तरह की होजा गुनिया थे कोई चलने वाले कोई बाल खोलकर जो गोल गोल से भाचते हैं वह भी वह जो पीड़ पे पका केला चपकर कुट्टे के काटने का इलाच करते हैं अमारे गाउं की तरफ भी एक ते वह साब के काटे का से इलाज करते ते आम जाने क है कहीं करतो पीट ही चब आते हैं कि यहां किसे हड़ा है कि नहीं से फाली पीट हम स्र deben all-­- confirm जाहें गिरें ताली को रात बरो चίकोटी कारब्ट चा। मानित कर जगाई भी रखना हो तो फूरा यह से जुटे थे वार के नरी इतना पर्चे नहीं है आपको वो नारा याद है टीवी पर बार बार आता था रोकें से ना रोकें हम स्कूल चले हम जब यह खबर आई ओजा गुनियों वाली तो बड़ा हंगामा हुआ लोगों ने कहा कि बताईए चार्डी का जूनियर मंत्री यह सब तमाशा कर रहा है लोगों ने कहा कि कि बताओ अभी स्कूलों कालों कॉलेजों में भी ओजा गुनियों को पढ़ाने लगो बच्चों को तांतरिक बनाओ कई लोगों यह भी का कि चार्डी मिनिस्ट्री में जूनियर और सीनियर की राम मिलाए जोड़ी हो गई है इन लोग का इस तरह चीज़ों पर बड़ा भ से ना रुके हम स्कूल चले हम स्कूल चलें आगे बढ़ें सिक्षित हो सिक्षित हो और लोगतंत्र को मजबूत करें लोगतंत्र की मजबूती जिसका एक पड़ाव होता है चुनाओ 2004 में चुनाओ आया भारती जंता पार्टी को लगा कि अब रुके गी नहीं इंडिया शाहिनें का नारा दिया गया लेकिन पार्टी हार गई सबको लगरादा बड़ी आसानी से जीर जाएंगे पर लगने और होने में फर्क होता है संजेपासवान भी हार गए नवादा से बीजेपी के कई नेताओं में सुखवगाहट थी कि इस हार की वज़े क्या बताई जाए कई लोगों ने कहा कि गुजराद दंगा इस बात की वज़े है सुप्रीम कोर्ट बीटी का टेपुडी कर रहा था गुजराद की सरकार पर उसी दोर में संजेपासवान ने बीजेपी छोड़ दी बयान दिया बोले बीजेपी ने दलितों और अल्पसंक्यों की बेज़िती की है ऐसा लग रहा थे कि उनको नरेंदर मोदी से भी दिक्कत है उन्होंने कहा भी अटल बहरी वाच्पेई और शेहनवाज हुसैन गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंदर मोदी के खिलाफ थे ये संजेपासवान का बयान है पार्टी के कई बड़े नेताओं ने भी माना कि गुजरात धंगो की वज़े से हम चुनाओं में हारें लेकिन इस तथा कतित पार्टी अन्शासन की वज़े से इन नेताओं इस मामिले में कुछ किया नहीं इतना क्या कि संजेपासवान चुप हो गए और आगे की राह तलाशने लगे है लालू परसाद यादव ये सब देख रहे थे वो नई सिरे से मस्बूत हुए थे केंद्र में वो आ गए थे प्रदेश में अभी उनकी पतनी रापनी देवी की सरकार चल रही थी उनका गड़ती ये था कि संजेपासवान को अपनी तरफ ले लिया जाए तो महार दलितों में पैट बनाई जा सकती है और राम विलास पासवान को काउंटर किया जा सकता है राम विलास पासवान के बाद दुसाद इसे जाति की अर्थ में इस्तिमाल किया जा रहा है वोड बैंक है बिहार में इस वर्ग की पूरी वफादारी यजातर की वफादारी राम विलास पासवान के साथ है दुसाद दल्टों के भीतर का एक वर्ग है, बिहार की आवादी में आठ से नौ फीजदी के लगबग है, हाजीपुर और समस्तिपुर का अगर इलाका देखें तो यह ग्यारा परसेंट से भी जादा हो जाता है, संजेपासवान को लाने के पीछे लालू की युक्ति थी कि इस संजेपासवान को लगा कि लालू के साथ जाने से उनका पॉलिटिकल रिवाइवल होगा, प्रोफेसर सहब धोका खा गए, इस बार उन्होंने वक्त को गलत पढ़ा, लालू यादावन ने जब संजेपासवान को आर्जेपासवान को राश्ट्री प्रवक्ता बनाया, उस पहली साल में दो बार विधान सभा चुना हुए बिहार में, जब पहली बार चुना हुए तो किसी को इस पश्ट बहुमत नहीं मिला, किसी को लगा संजे का वक्त खराब है, किसी को लगा लालू का, दोनों की कैलकुलेशन गलबट थी, LJP रट लगाए रही, किसी दलित क किसी मुस्लिम को बनाओ, मुख्यमंतरी, दलित को आगे करो, ये वो, और विधान सभा भंग हो गई, उदर जेडी यू और बीजेपी की यारी मजबूत हो गई थी, और वो अपनी दम पर सत्ता में आने की तैयारी कर रहे थे, लोगों को लगता था कि लालू यादो कभी बिहार से नहीं अट सकते, लालू यादो कभी बिहार की सत्ता से पद्चित नहीं हो सकते, कहा भी जाता था जब तक रहेगा समोसे में आलू तब तक रहेगा बिहार में लालू, लेकिन 2005 में हुए दूसरे चुनाओं ने इस कहावत को जूटा कर दिया, संजब पासवान को महेश्वर हजारी को, हजारी को और 30,147 वोट मिले और संजब पासवान को 32,318 वोट, तीसरी हार, विधान सभा में, लोकसभा की नहीं जोडी है, 5839 वोटों से हार गए संजब पासवान, ये नीतीश कुमार का चुनाओ था, ये जडियो और बीजेपी के सप्ता में आने क चुनाओ था, संजब पासवान को अफसोस तो खूब हुआ होगा कि वो ऐसे वक्त में बीजेपी छोड़ कर किसी और के जहाज में सवार हो गए, वो लालु यादाओ के जहाज पर तब सवार हुए, जब उसकी पाल को चूहे कुतर चुके थे और दीमा को उसका पेंदा च समझने में बड़ी चूख हो गई, फसल लगाने में में मेहनत की लेकिन बखारी में भरने का टाइम आया तो बाहर चले गए, मगार फिर भी ये बात तो है कि अगर शत्रंज और राजनीति का इतना सच में कोई रिष्टा होता तो हो सकता है कि विश्णात आनंद जो शत्र साथ में छट के बाद एलजेपी जोइन कर ली, पत्रकारों ने पूचा क्यों जा रहे हैं, बोले राम विलास पासवान के नेत्रत्त में दलित राजनीति को नई उचाई पर ले जाना चाहता हूं, फिर हो गई घर वापसी, आपने वो माईग्रेटरी बर्स देखी, एक ख कभी उत्तर प्रदेश में बीजेपी का ब्रामर चेहरा हुआ करते थे, तब बिहार में पार्टी के राजनीतिक मामलों के प्रभारी थे, राधा मोहन सिंग जो इस वक्त मोदी की सरकार में मंत्री हैं, तब प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे, रवी शंकर प्रसाद और कई नेता थे, जिनकी मौजूदगी में संजय ने घर वापसी की, कर राज मिश्र ने कहा भी, ये तो घर लोटे हमारे अपने थे, बीच में कोई गलत फैमिया हो गई, लेकिन गलत फैमियों को दूर करना इतना आसान भी नहीं था, वो पार्टी में वापस आ गए, लेकिन लगे, सेमिनार करने लगे, किताबे लिखने लगे, धेर सारी किताबे लिखी हैं संजय पासवान ने, एक दलित इंसाइकलोपीडिया तो बड़ा मशूर है, इन्हें एक्सपे समित कई अख़वारों में कॉलम भी लिखते हैं, 2013 में राजनास सिंग के दौर में उनकी ठीक 14 के लोग सवाचुनाव में टिकट मिले, लेकिन नरेंद्र मुदी चीजें इतनी आसानी से नहीं भूलते हैं, और संजय पासवान वो अभी भी अपने ही हिसाब से चलने की कोशिश करते हैं, लोग कहते हैं कि वो आज भी मन की कहते हैं, मन की करते हैं, कई बार पार्टी आ गलती कर रही हैं, फिर एक बार किसी रिपोर्टर ने गोरक्षकों के बारे में सवाल किया, तो बोले कि सारे गोरक्षक जो सडकों पर गुंड़ाई कर रहें, ये देश द्रोही हैं, और उनको फासी पे चड़ा देना चाहिए, उनका बयान था, मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, देश चलाते हैं, उनको भी सामने आकर गोरक्षकों पर बयान देना पड़ता है, सोच ये वो भी कितने मजबूर हैं, उनकी भी नहीं सुनी जा रही है, एक बात और कहीं उन्होंने, बोले दलतों के घर जाकर खाने से दलतों का भला नहीं होने वाला, फिर एक बार अ उनके साथ खाना खाएं, दलत का जूठा अपने घर पर गिराएं, ये उनके घर जाकर खाना खाने से बहतर विकल्फ होगा, और देखिए, जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूं, जब मैं का पहला सप्ता है, साल 2018 है, तब यही बात संग कह रहा है, क्योंकि उत्तर प्र ये भी कहा था कि वो अपने कमरे में इन सारे नेताओं की तस्वीरें चिपका रहते हैं, संजय पासवान, अभी उनका जिक्र होता है, तो आपको मायावती भी याद आ जाती है, इसलिए भी क्योंकि मायावती दलित राजनीत का एक बड़ा चेहरा है, और इसलिए भी क्यो ने कहा, अब आगे की बात, रणनीती क्या है, क्यों भारती जंता पार्टी, उनको नए सिरे से सक्री राजनीत मिला रही, वो भी राज की राजनीती में, दोहजार उन्निस पर नजर है, क्योंकि सारा खेल, सारी चाले, दोहजार उन्निस के चुनाओं को ध्यान में रखकर चली जा रही है, और दोहजार उन्निस में हमेशा की तरह, यूपी और बिहार ही सबसे बड़ी संख्या में सांसत भेजेगा, और ये तै करेगा कि दिल्ली के तक्त पर किस की दावेदारी है, लोग सभाचुनाओं की बात करें, तो मोदी का दाव सफल रहा था, उपिन कु और मोहन भागवत के बयान को आगे करके और भी कई वजहों से बीजेपी को पचाड दिया था, सयुक्त कठवंदन ने, ऐसे में नरींद्र मोदी हमेशा उनको लग रहा है कि अगर बिहार में बहार लानी है लोग सभा के चुनाओं में, तो दलत वोट बैंक को अपने साथ करना होगा, जीतना मांजी लालू के खेमे में चले गए हैं, महादलतों को लेकर नीतीश का दावा उतना दुरूस्त नहीं लग रहा है, ऐसा भी कही लोग का कहना है, ऐसे में एक नए चेहरे की जरूरत है, लेकिन ये नया चेहरा ऐसा हो, जो जाचा परखा हो, और इसी ल 2019 की कहानी है, जिसके चौसर पर हर दिन बदला हो रहा है, नए पांसे नई चाले, इन सब पांसो और चालों की कहानी, इन किरदारों की कहानी, रंडीतियों की कहानी, चुनावों की कहानी, आपको लगातार सुनाता रहेगा, बीललन टॉप डॉट कॉम अपने पॉलिटिकल किस्सों के जरिये अगर आपको यह किस्सा पसंद आया है तो ज्यादा ज्यादा शेर करिए कमेंट बॉक्स में अपनी राय से अवगत करवाईए यह भी पताइए कि क्या वाकई आपको लगता है कि भारती जंता पार्टी और उसके शीष पर बैठी नरेंदर मोदी दलितों क हितैशी है या आपको विपक्षी नेताओं के आरोपों की तरह लगता है कि उनके दावू में दम नहीं है प्रयासों में दम नहीं यह सब धूंग है आपकी राय से हमारी समझ सम्रद्ध होगी दिलललनटॉप.com के पॉलिटिकल किस्से अगर आपको पसंद है और आपको ल यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर यह काम पहले कर चुके हैं तो दूसरों से भी करवाएं ताकि उनको भी आपकी तरह ही पॉलिटिकल किस्से जानने समझने और और औरों को सुनाने का सुख हासिल हो बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दीजेगा झाल